कि पिर्रे कानुनिय दिवक्ताव आपको सच्छ अपना मन आज हम बात करेंगे कैंसिलिशन रिपोर्ट देखने में आया कि जब थानों के अंदर पुलिस बैठके काम करती है तो बहुत बारी पर सर पर यह देखने आया और सभी लोग सहमत होंगे इस बात से कि मन मानी से काम ह होता है जैसे लगुता कुमारी की जज्मेंट है कोग्विंजन ओफेंस रिविल्ड होने के बावजुद इवन प्रिलिम्न इंक्वारी के बावजुद पलिस मर्जी से किसी के इसके अंदर आपाइदाज करती है किसी में दरज नहीं करती है और सुपरवाजरी ओफिसर होत सब्सक्राइब करता और डी सीपी कारेले से भी कुछ के सो में तो मतलब मिल जाती है दोजा प्रसेंट में लेकिंगे पिचानल प्रसेंट के अंदर वहां से भी आपाइदाज नहीं होती और फिर व्यक्ति पोश्ता है कोट के नियाले के अंदर और एक किस्ता मैं आपसे आ बात सामने आई कि कोट ने एविडेंस ले लिया कोगनियोल फेंस का जो हुआ वह भी इंडिपेंडेंट विटनेस के द्वारा फोटो ले लिए उसके बावजूद उसके उपर कोट ने आफाई आदर्ज कर दी तीन मीने के अंदर आफाई आप दर्ज करने के बाद कोट न स्टे ले लिया अब सातियों कितनी घंबीर बात है कि 9 साल से यह मुकदमा चल रहा है पुलिस की इतनी ज्यादा नेगलीजेंस पुलिस यह प्रयाद कर लिए कोट के सामने की इन्वेस्टिकेशन में नेगलीजेंस हुई और कोट बार बार यह कह रहे है कि पजाए प्रोस् समिशन रिकॉर्ड पर नहीं आ रहा नो साल के अंदर प्रोस्टिकेशन कुछ नहीं बता रही कि क्या क्या जो जो को जिसको कोट करना चाहिए टूट के आपर पर कुछ नहीं को बात बता देए ना कोट रिकॉर्ड पर लेए इसे पोलिस की तरफ से पुलिस वाले पेश हो रहे हैं और पुलिस वाले आईयों का नाम और शीट पर नहीं लिखा जाता और फिर पुलिस की सीवा बैनिफिर उठा रही है फिर एप्लिकेंट ने आटिये लगा कि यहां तक निकाल के नियालने को देदिया कि यही कोट की इरिंग भी आपियर हुआ था इसकी क्योंकि आप यह देखो कि अगर कोई कानूनी अधीवक्ता कितनी फीच ले लेगा सामने वाला जो विक्टिम होता है पीडित होता है उसका दिमाग जो है प्रिशान हो जाता है और वह कुछ-कुछ ख्याल उसके मन में आने लगते हैं नियाए के प्रति वकिल साहब की प्र अधीवक्ता का भी होसला टोड़ जाता है खासवत से नए रखता होगा जब उसको रिलीव नहीं मिलता तो क्लियनट उसका साथ छोड़ देते हैं और जब साथ चो प्रेंट से के रही एक समस्या खड़ी हो जाती है स्टेट वर्सेस कैसे पुलिस मनमानी से वह तो केसों में करी देती है मनमानी करके सबूतों को नस्ट कर देती है घवाओ को स्टाइल करेती है जो उनके समझ माता है तो कि उनको पता कि नियाल ने 15 साल यह को को खीच लेंगे इतने में बंदा या तो गुजर जाएगा करोना के वाद से कितनी तेजी से पढ़ी है या उसकी घर में शादी विया के पड़ेंगे या वीमारियों से पीड़ीत है और यह सरकार का अकड़ा है कि साट साल के उपात सिर्फ ग्यारा प्रसेंट आदमी देश म मैं कहता हूं कि यह जो है जूटे इल्जाम में फसाना जिस तरके से मरत करना जहांच दिन्सियों की प्रोसेटिशन के दुवारा यह भी बहुत रहे हैं यह लगातार चलती आ रही है तो मैं चाहता हूं कि सभी कानूनी अधिवक्ता जब बार बार प्रटेक्शनेट की बा करें जो बार के सीनियर्स लोग हैं जो लड़ते हैं जो अनुभवी होते हैं श्रेश्ट में से सब्सक्राइब को चुना जाता है वो जरूर देखें और पुलिस के जो आईसाइब सफीसर है उनसे भी हाथ जोड़ के बातना है कि वह अपने नीचे जो यह सबोरियों काम कर संस्तानों गार और ना कारण्ट जो है कि मैं चाहता हूं कि अगर कोई भी कैंसीलेशन नियाले के अंदर आये तो उसकी एक समय लीमत हैं में तीन से छे मिनें पर हो जाएगी तो नहीं नहीं जो लाखों अधिवक्ता बन रहे हैं उनका हुस्ता बनेगा उनको रिलीफ में लेगा यह जो भी कोड का ब्रवेशन होगा उनका क्लेंट सैटिस्वाई होगा वह अगले feel ?! यह आप चीज़े क्या विशह है कि उन विशह ESTivas別 हो घृत हो रहा है देश की जनता परतारित हो रही है किया जारा पैसा के आर पstपर उसकी बरबादी हो रही है प्रोस्टी क्यए हो और पैसी बरबादी हो सब्सक्राइब बचक्षावन जाइन जैवार जाइन चाटाएं डेड़ा